राधे राधे दोस्तों, आप कैसे जानेंगे कि दिवाली की रात माँ लक्ष्मी आपके घर में आई हैं या नहीं आई हैं? सनातन धर्म में दिवाली के पर्व में हम माँ लक्ष्मी की पूजा करते हैं और कामना करते हैं कि वो हमारे घर में विराजमान हो। लेकिन क्वेश्चन यही उठता है कि क्या हमें पता चलेगा, कैसे पता चलेगा कि माँ लक्ष्मी दिवाली की रात हमारे घर आई हैं या नहीं आई हैं? क्योंकि कहते हैं कि माँ लक्ष्मी जिसके घर दिवाली की रात आती हैं उसके घर को धन और धान से भर देती हैं, उसके घर में कभी भी धन की कमी नहीं होती है। वैसे तो माना जाता है कि लक्ष्मी माँ आने से पहले खुद ही संकेत देती हैं, क्योंकि माँ जिसके भी घर आती हैं वो घर खुद ही चुनती हैं। इसलिए हमें उन संकेतों को पहचानना बहुत ज़रूरी है और जानना बहुत ज़रूरी है कि क्या माँ दिवाली की रात हमारे घर में ठहरी थी, क्या माँ दिवाली की रात हमारे घर में रुकी थी। माँ लक्ष्मी ने तो वैसे खुद ही वो बोला है कि वो उन लोगों के घर में ही आती हैं जो दूसरों की सहायता करते हैं, कटु वचन नहीं बोलते, क्रोध नहीं करते और जो किसी भी प्रकार के वासनाओं में लिप्त नहीं रहते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम जानते हैं कि माँ लक्ष्मी किन स्वरूपों में और कैसे संकेत देती हैं हमारे घर में आने से पहले। ये तो आपको पता होगा कि महालक्ष्मी आठ स्वरूपों में दिवाली वाले दिन हमारे घर में आती हैं, पर हम उन्हें पहचान पाएं, उन संकेतों को समझ पाएं, ये भी बहुत जरूरी है। तो शुरू करते हैं अपने पहले संकेत से। अगर आपको अपने घर के आसपास उल्लू, उल्लू हाँ माँ लक्ष्मी का वाहन भी है, अगर आपको अपने घर के आसपास उल्लू दिखाई दे, किसी पेड़ पे बैठा हुआ, आपके घर की छत पे बैठा हुआ, तो समझ लीजिए ये माँ लक्ष्मी का सबसे बड़ा संकेत है कि वो आपके घर में इस दिवाली आने वाली हैं या आपके घर में इस दिवाली आई हैं। दूसरा है, अगर आपको दिवाली वाले दिन बिल्ली, एक बिल्ली और अगर दो बिल्लियों का जोड़ा दिख जाए तो बहुत ही उत्तम है। तो अगर आपको दिवाली के सुबह या रात तक आपको अगर बिल्ली अपने घर में दिखती है, अपने घर के आंगन में, अपने घर के छत में, बरामदे में, तो ये मानिए कि ये माँ लक्ष्मी का संकेत है कि वो आपके घर में इस साल दिवाली में आने वाली हैं या इस साल आपके यहाँ वो आई हैं। तीसरा, अगर आपको अपने घर में या अपने घर के आसपास दो मुंह वाला सांप, जी हाँ जिनके दो मुंह होते हैं, ऐसा सांप या उस सांप की स्किन जिसे केचुली कहते हैं वो भी प्राप्त हो जाए, तो ये मानिए कि इस बार दिवाली पर माँ लक्ष्मी की आप पर असीम कृपा होने वाली है। चौथा, अगर आपको अपने घर की दीवारों पर दिवाली वाले दिन जब आप दिवाली की पूजा कर रहे हो कहीं से भी छिपकली रेंगती हुई दिख जाए, आपको छिपकली दिख जाए, तो मानिए इस साल माँ लक्ष्मी ने दिवाली पर आपके घर को ही चुना है। पांचवा, अगर आप सुबह सो के उठे हैं और आप अपने घर से बाहर निकले हैं और आपको अपने घर के बाहर कोई दिवाली वाले दिन सुबह झाड़ू लगाता हुआ दिख जाए, तो भी माना जाता है कि माँ लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर बरसने वाली है। माँ लक्ष्मी इस बार आपके ऊपर कृपा जरूर करेंगी। छठवां, अगर आपको अपने घर के बाहर कहीं पे उड़ता हुआ या बैठा हुआ झिंझुर दिख जाए तो भी माना जाता है कि माँ लक्ष्मी ने आपको अपने घर आने का संकेत दिया हुआ है। इसे भी माँ लक्ष्मी का एक संकेत ही माना जाता है।
सातवां, अगर आपको कहीं भी पड़ा हुआ धन मिल जाए या आप कहीं जा रहे हैं, आपको कहीं पे धन की प्राप्त होती है, तो उसे भी माना जाता है कि माँ लक्ष्मी की कृपा आप पे बरसने वाली है, आपके घर में धन और संपत्ति आने वाली है। लेकिन जो आपको मिला हुआ धन है वो अपने पास नहीं रखना है, किसी मंदिर में दान कर देना है या किसी ज़रूरतमंद इंसान को आपको वो धन दे देना है, वो धन आपको अपने पास नहीं रखना है। सातवां, अगर आपके घर में चिड़िया घोंसला बना ले, आपके छत में चिड़िया घोंसला बना ले और आप दिवाली की पूजा के बाद सुबह उठें और उस घोंसले को देखें, तो मानिए कि ये भी देवी माँ का एक संकेत है कि उनकी कृपा आपके घर में बरसने वाली है, वो आपके घर में प्रस्थान करने वाली है। आठवां, अगर आप सुबह उठे हैं दिवाली वाले दिन और अगर आपको सुबह उठते ही शंख की आवाज़ सुनाई देती है, आपको शंख की ध्वनि सुनाई देती है सुबह उठते ही, तो भी मानिए कि आपके घर में माँ लक्ष्मी की कृपा होने वाली है। माँ लक्ष्मी सुख और समृद्धि लेकर आपके घर में आने वाली हैं। इस तरीके से ये सारे संकेत हैं जिससे आप जान सकते हैं कि इस साल माँ लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर हुई है या नहीं हुई है। तो आप ध्यान से इन संकेतों को पढ़िए और जानिए और समझिए कि इस साल आपके घर आ रही हैं या नहीं आई हैं, और इससे आप ये पता लगा सकते हैं कि ये साल आपके लिए कैसा व्यतीत होने वाला है। लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर हमेशा बरसती रहे, आपके घर में हमेशा बरकत रहे, सुख समृद्धि रहे। तो मेरे इस वीडियो में मैंने प्रयास किया है कि मैं आपको ये बता सकूं कि माँ लक्ष्मी संकेतों से आपके घर में आती हैं। तो ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप इसे शेयर ज़रूर करिए, जिससे आप बाकी लोगों को भी ये जानकारी प्राप्त हो। धन्यवाद। राधे राधे।